आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में आज मैं आपको प्रोजेक्ट इरेडियेंट रूम का रिव्यू करके बताने वाला हूँ इस वीडियो पे आगे बंडे से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे यूटूब चैनल को सब्क्राइब करें उसके बाद बैल बटन दबाएं फिल अल नोटिफिकेशन आइकोन को क्लिक करें जिससे कि मैं कोई भी नई वीडियो डालू वो आप तक immediate notification पोहाँच जाए इसके बाद आप मेरे हर एक वीडियो को लाइक करें, share करें और comment बरें ये भी बहुत important है इसके बाद आप मुझे सभी सोचल प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो करें जैसे कि टेलिग्राम, रेडिट, ट्विटर, टंबलर, फेस्बूक, इंस्टाग्राम, एक्सडीए, पी इंट्रेस्ट सभी जगों पे हम अपनी वीडियो पे आगे बढ़ते हैं, रेक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज मेरी भी महनत के लिए मुझे थोड़ी सी क्रेडिट दे दिए किजिए, ये सब लाइक, कमेंट, से और फॉलो करने से मुझे इंट्रेस्ट आता है और मुझे नेक्स्ट वीडियो और एनरजेटिक बनाने पे हिम्मत मिलती है तो प्लीज मेरी भी हेल्प करें, जैसे कि मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं कुछ डिटेस्ट जानकाली देखे तो चल ये वीडियो में बढ़ते हैं, रेडियेंट रोन जो है, ये आप देख सकते हैं रेडिमी नोट 4, कोडनेम वीडियो के लिए, बिल्ड नंबर आपको दीख रहा है Android वर्सन आपको दीख रहा है, बेसिक से रेडिमी नोट 4 के हार्डवर दीख रहा है का सेक्योरिटी पैच है, एक अक्टूबर दोहजार इकीस का Google Play सिस्टम अपडेट है, करनल हमें नया दिखने को मिल रहा है, 4.9 एलाइस के तरफ से आने वाला, और ये जो रोन का बिल्ड हमें दिखने को मिला है, 28 जनवरी 2022 का बिल्ड है, तो काफी अपने जिरोत के साब से स्वाइप आप करके दिखाऊँ, तो गूगल वाला एप वाला ये रोम है, यानि की जी एप रोम है, तो आप देख सकते हैं, काफी एप पहले से लोड होके आया है, इसमें, यानि की एक ये हेवी जी एप वेरियंट है, लेफ्ट साइट पर आपको गूगल पेज मिल जाएगा, राइट साइड में जो आप एप इंस्टॉल करती जाएगे, वो आ जाएगा, इतनी एप आपको मिलेंगे, कुछ एक दो बेसिक एप मैंने लोड किया है, आपको रिज्यू ले लीजेगा, गूगल डियो एप के मदद से आप वीडियो कॉल इंटीकरेट वहाँ कर पाएंगे, बस इसे डाउनलोड करके आपको इसमें अपना एकाउंट रजिस्टर कर रहे हैं, उसके बाद आप नेटिवली डैलर पे ही वीडियो कॉल का मज़ा ले पाएंगे, एम प्रूट भी मैं आपको चेक करवा दो कि मैंने चेक किया है, ये रोम बिलकुल भी रूटेट नहीं है, आपको आराम से आप चला सकते हैं, देखे, रूट भी नहीं है, अब मैं आपको प्लेश्टोर भी चेक आउट करवा देता हूं, इस पे प्लेश्टोर भी आपको certified मि नहीं होने वाला है देख सकते हैं इसका मतलब डिवाइस सर्टिफाइड भी हो गया है फोन रूड भी नहीं है बेसिक चीज आपको पता चल गया कैमरा में मैं आपको अगर लेके चलू तो कैमरा पे Gcam 8.1 एक्सिलेंटली काम कर रहा है डारेट में आपको वीडियो से स्टार्ट करता हूँ स्लो मोसन बस काम नहीं करेगा आप बाकि इस टेबलाइजेसन आपको मिल रहा है स्वाइप डाउन अगर मैं आपको दिखाऊ तो 4 फोटोग्राफी का भी सपोर्ट मिल जाएगा तो इस टैप की इंप्रूवड फीचर्स आपको इस कैमरे में मिल जाएंगे और मैं आपको प्रूव दिखाने के इसे पिक करके दिखा देता हूँ देखिए हमारा कैमरा अच्छे से काम कर रहा है अब आपको कैमरा टॉपिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा अब मैं आपको यूटूब एप पे ले चलता हूँ और हम चेक करेंगे 4K वीडियो चल रहा है की नहीं अब आप जैसे की देख सकते हैं इस रोम पे 4K वीडियो प्ले हो रहा है आपको 4K वीडियो का सेटिंग भी मिल जा रहा है इसे इसलिए इंक्लूट किया गया है क्योंकि MIUI 11 पे 4K वीडियो अराम से चलता है बहुत सारे कस्टम रोम्स पे 4K वीडियो का सपोर्ट नहीं मिलता है किसी में 2K किसी में Full HD का ही सपोर्ट मिलता है इसलिए इसे डिफ्रेंसियेट करके क्लियर करवाना आपके लिए जबुए था आगे बढ़ते हैं अब मैं आपको बताता हूँ अगले कुछ basics जो मैंने लोट किया है जैसे कि मैंने मी कलेंडर एप लोट किया है यह अच्छे से इस फोन पे काम कर रहा है आप देख सकते हैं सेडूल वगरा पूरा काम करेगा आप यहां से अड़ अपने सेडूल नोट्स लिख सकते हैं और फेस्टिबल भी सो कर रहा है अब मैं आपको बता दूँ देखें मी वीडियो एप भी अच्छे से काम कर रहा है कोई भी problem नहीं आ रहा है मी वीडियो एप में भी अब स्वामी का मी गैलरी भी काम कर रहा है तो उसे भी हम चेक कर लेते हैं अब आप देखिए मी गैलरी है जो मैंने ओपन करके रखा है मैंने कुछ फोटो भी की चाहिए sample के लिए देखिए edit पर मैं अगर आपको ले जाके दिखाऊं तो आपको editing mode MI का मिल जाएगा और यह MIUI 13 वाला गैलरी है जो की अच्छे से काम कर रहा है swipe up करेंगे तो आपको social platform sharing वाला जो option आता है same वही आएगा swipe down करने से आपका app gallery का photo close हो जाएगा तो gallery app भी अच्छे से काम कर रहा है MI के तीनों app काम कर रहे है यानि की me calendar और me gallery और साथ में me video तो यह भी अच्छी बात है Google translator भी अच्छे से काम कर रहा है इसकी बाद अब मैं आपको कुछ एकाथ चीज़ दिखा देते हूँ देखिए Microsoft launcher भी मैंने load के है third party launcher चेक आउट करन आयर ब्लास्टर आप इस phone का अराम से यूज़ कर सकते हैं बीना किसी bug के अब आगे बढ़ते हैं इस पे आपको और कुछ बताने लएक तो नहीं है अब हम चलेंगे अपने Google Pixel photo review पे अब मैं आपको Google photos पे ले चलता हूँ जो कि मैंने load किया है Pixel 6 pro वाला तो हम इसे open करेंगे इस पे मैं आपको दिखा दूँ कि आपको magic eraser का support मिल गया है जैसे कि मैंने इसे करके भी दिखाया देखिया आप एक photo को देख लिजे अब magic eraser यूज़ करके देखिये पूरा photo गायब हो चुका है तो काफी अच्छे से magic eraser Google 6 pro वाला काम कर रहा है तो आप आराम से यूज़ कर देखने को मिलता है तो सबसे पहले हम इस settings के वाले पार्ट पर आगे बनने से पहले please request कर रहा हूं मैं बहुत महिनात करता हूं मेरी वीडियो को like भी कर दें share करें और comment करें और पूरी वीडियो को देखें इसकी और forward किये बिना साथ में subscribe करके all button को जरूर दबाले सभी social platform भी मुझे follow कर ले please बहुत जरूरी है यह देखिए network and internet के अंदर आपको केवल एक setting देखने को मिलता है जो की होता है Wi-Fi calling का आप अगर उसे on करते हैं आप उसको on करते हैं तो आपको कम सकम यह settings section रहेगा कि Wi-Fi calling support कर जाएगा बट मैं आपको बता दूं कि Redmi Note 4 का hardware limit है वो यह है कि Wi-Fi calling, dual 4G voltage और fast charging यह तिन technology काम नहीं करता है क्योंकि इसके hardware पर limitation है इस वज़े से network के अंदर कुछ भी बताने लाइक नहीं है और app में चलें तो मैं आपको app में जैसे कि मैं बता चुका हूं default app में आपको वह ले चलता हूं आपको Q-step वाला launcher देखने को मिलता है जो की basic launcher है मुझे उतना कुछ खास पसंद नहीं आता है और वैसे भी मैं third party launcher Microsoft launcher ही अपने day to day के लिए use करता हूं तो आपकी test की बात है आप कोई भी launcher use करे या default करे कोई भी problem नहीं है आपको दीख रहा है यहाँ default apps के और यहाँ पर और और भी कुछ चीज बताने लाइक नहीं है आगे पढ़ते हैं notification में दो ही setting होता है bubble notification काम कर रहा है swipe करके नीचे आएंगे हम enhance notification भी अच्छे से काम कर रहा है आगे बढ़ा जाए notification से बाहर battery पे चलते हैं तो battery backup इस रोम पे बोलना पड़ेगा कि मुझे उतना कुछ खास नहीं मिला है as compared दूसरे रोम के तो अगर मुझ एक से डेड़ घंटा कम मिला है याने कि आप यह मा सकते हैं साड़े चार से कुछ एराउंड साड़े शाय पौने साथ घंटा कि आसपास आपको battery backup इस रोम पे देखने को मिलेगा मेरे case पे फिर डिपेंड करता है कि आप कैसे यूज करते हैं आप कितना dwell sim चलाते हैं कितना mobile net चलाते हैं कितना GPS on रखते हैं कितनी screen की brightness रखते हैं फोन को कैसे vibrate mode में रखते हैं कितना game खेलते हैं कितना phone को stress out करते हैं वो सब भी patterns भी depend करता है इसके अलावा ये भी depend करता है कि आप के phone का battery का actual health कैसा है क्योंकि देखिए Redmi Note 4 जो है ये around 5 साल हो चुका है और इन 5 सालो पर बैटरी की life भी degrade होती है आगे बढ़ते हैं आप इकको यहां पर battery percentage का मिल जा रहा है जो की काम कर रहा है और कुछ खास यहां बताने लाइक नहीं है battery manager battery saver तो दिया गया है आप चाहें तो इसे भी use कर सकते हैं schedule भी डाल सकते हैं बैटरी से बहार लिकलते हैं तो sound में आपको storage के अंदर हम चलेंगे तो storage में हमें system दिख रहा है 8.9 यानि कि 9 GB system consume किया है GAP वाला ROM है heavy GAP वाला ROM है तो ठीक है not a bad 2 GB वाले लुप को issue हो सकता बाती 3 32 64 64 Redmi Note 4 को को कोई problem नहीं आएगा आगे बढ़ते हैं sound पे आपको तीनों important चीज मिल जाता है जैसे कि मैं सीधा swipe down करके दिखाऊं तो आपको direct sound यानि की me sound in answer भी मिल रहा है जो की काम कर रहा है कोई भी problem नहीं है इसके लावा audio amplification यानि की headphone, microphone और speaker तीनों को आप थोड़ी सी boost कर सकते हैं इसके लावा आपको clear speaker का भी feature मिल जाएगा जो की MIUI ROM वाला feature होता है और ये भी अच्छे से काम कर रहा है sound से बाहर हम चलते हैं इसके बाद display की बात करें तो display पर आप देख सकते हैं adaptive brightness काम कर रहा है साथ में dark theme भी अच्छे से काम कर रहा है मैं देखे चेक करवा रहा हूं आपको dark theme जो है तो dark mode अच्छे से काम करता है कोई भी problem आपको dark mode में नहीं मिलेगा इसके बाद हम यहां से थोड़े से नीचे चलते है night light भी काम कर रहा है colored जो है आप चाहें तो इसे customize कर सकते है natural boost saturated adaptive काम कर रहा है बस मुझे adaptive वाला जो है वो बस अच्छा नहीं लगा क्योंकि उतना अच्छे से वो adopt नहीं कर रहा है आपके involvement को बाकी तीनों category काम कर रहा है कोई भी problem नहीं है और इसके बाद auto rotate screen saver सब कुछ अच्छे से काम कर रहा है torch setting यह आपको दिया गया है और display calibration भी काम कर रहा है तो कोई भी problem इस topic पे नहीं है डिस्प्ले से बहार लिकलते हैं wallpaper पे आपको theme based icon वाले features मिल जाएंगे केवल google app पे ही काम करेगा wallpaper से बहार हम चलेंगे personalize पे यहाँ पर आप कुछ accent color change कर सकते हैं अपने जरूवत के हिसाप से यहाँ पर आप चाहें तो small clock भी ला सकते हैं अगर आपको full size clock अगर पसंद नहीं आता है lock screen पे तो यह आपके लिए है थोड़ी से customization दिया गया है privacy पे कुछ नहीं है location भी कुछ नहीं है accessibility के अंदर चलते हैं तो आपको live transcript यहाँ पर मिल रहा है साथ में आपको live transcript दिखा दो यहाँ पर भी आप use कर सकते हैं तो यह भी अच्छी बात है कोई भी problem आपको नहीं आएगा इसके बाद आप यहीं पर कुछ settings कर सकते हैं जैसे कि sound notifications वाले settings आपको मिलेगा extra beam का भी feature आपको मिल रहा है यह भी काफी अच्छे से काम कर रहा है यह उन लोगों के लिए अच्छी है जिनको रात में phone यूज करना है बट उनको night light के कारण yellow display पसंद नहीं है तो जैसे कि मैं इसे काफी यूज करता हूँ night के टाइम पर तो काफी अच्छी बात है इसे आ आप देख सकते हैं hardware light नहीं जल रहा है यह बग तो इसमें देखने को मिल रहा है वैसे android 12 पे hardware light बहुत कम room पे हमें देखने को मिला है बाकी most of the case में हमें यह बग देखने को मिल दा है hopefully 3-4 मेन जब इस phone android 12 segment को हो जाएगा redmi note 4 के लिए तब साइध हमें improved मिल जाए देखे power button to end call भी आपको यहीं पर मिल जाएगा vibration and haptic feedback है live caption है caption preference भी आप यहाँ पर set कर सकते हैं accessibility से बाहर हम चलते हैं security पे आपको मैं बता दूँ यहाँ पर आपको swipe log pixel imprint smart logs suspicious message alert सब कुछ मिल जा रहा है phone का room not encrypted है app pinging का facility आपको यहाँ पर मिल जाता है आगे चलते हैं safety emergency में थोड़ी सी आपको कुछ अपनी medical details put up करनी होती है जिससे in case कोई unknown person आपकी emergency case पे help कर आए आगे बढ़ते हैं digital well being भी अच्छे से काम कर रहा है आप अगर use करना चाहते हैं तो use कर ली जाएगा personally मैं इसे use नहीं करता हूँ digital well being से बाहर मैं आपको system पे ले चलता हूँ system पे आपको gboard ही मिलेगा by default live transcript आपको यहाँ पर जो मिल रहा है इसकी मदब से आप यहाँ पर add language कर सकते हैं अगर आपको किसी all language में live transcript करवाना है उसकी लिए gesture की बात करें तो gesture पे यहाँ पर आपको quick camera का भी facility मिल जा रहा है ambient display आपको यहाँ पर दिया गया है और यह काम कर रहा है तो अच्छी बात है यह वाला ambient display भी काम कर रहा है gesture से बाहर हम चलते हैं तो यहाँ पर आपको developer option by default नहीं मिलेगा इससे आपको setting पे build number को tap करने के बाद आप यहाँ पर इसे open कर पाएंगे इस पे जाके आप जो setting करना आपको तब developer option आ जाएगा phone और device के basic details आपको यहाँ पर मिल जाएंगा Android 12 का detail Android 12 के detail पे जैसे कि मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ यह रहा हमारा Android 12 और यहाँ पर आप देख सकते हैं January का security patch October का Google Play system update 4.9 allies का आपको kernel मिल जाएगा सबसे पहले आप अपने phone के recovery में आ जाएं उसके बाद wipe में जाके डेलवी के system data vendor इन पांचों को select करके swipe कर दीजीगा इससे आपके phone पे जो भी custom room लोड रहेगा वो delete हो जाएगा इसके बाद आप home button पे जाएं file browser पे जाएं और अपना room जहाँ पर भी आप रखे हैं वहाँ पर जाके room select कर लिजीए जैसे कि मैं अपना room select कर लेता हूँ फिर आपको आगे बताता हूँ यह देखिए मैंने अपना room select कर लिए है room select करने के बाद आपको कुछ ऐसा menu आएगा simply इसे swipe कर देना इसके बाद room installation start हो जाएगा अब मैं आपको बता देता हूँ मैं project radiant load कर रहा हूँ यह है android 12 28 january 2022 का build date है इसमें आपको security patch मिलने वाला है 5 january 2022 का और यह redmi note 4 codename video के लिए है और यह gf वाला variant है तो आपको अलग से gf less नहीं करना पड़ेगा अब आप देख सकते हैं हमारा room install हो चुका है इसके बाद आपको simply wipe cast कर देना है और swipe कर दीजेगा इसके बाद आप reboot to system को click कर दीजेगा इसके बाद आपको दो से लेके पांच मर तक का समय लगेगा इस जरौन आपको कुछ भी बटन प्रेस नहीं करना है simply wait किजेगा वीडियो एंड करने से पहले प्लीस मैं आपसे humble request कर रहा हूँ मेरे YouTube चैनल को subscribe कर लें उसके बैल बटन दबाएं फिर call notification icon को click करें इसके बाद मेरे इस वीडियो को like करें, share करें और comment करें मेरे सभी social platform प्लेटफॉर्म प्लेजे follow करें वहाँ पर भी आपको